नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश कर्मचारियों से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरों को लेके और कर्मचारी चयन आयोग, जो कि आपका काफ़ी लंबे समय से सस्पेंड चल रहा है और इसमें काफ़ी लंबे समय से बहुत सी नौकरियाँ फंसी हुई हैं, उसके बारे में आपको अपडेट देंगे। और OPS में नई जो बातें निकल के आ रही हैं उसके बारे में भी कर्मचारियों के लिए महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट अपडेट है। और Outsource Policy को लेके क्या अपडेट निकल के आई है उसके बारे में बताएंगे। और Multi Task Worker जो कि काफ़ी ज़्यादा पदों पे भर्ती हुई थी लंबे समय पहले, उसको लेके क्या नई अपडेट निकल के आई है उसके बारे में आपको बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी सब्सक्राइब कर लें and also press the bell icon.
Commission की, जिसमें हजारों नौकरियां फंसी हुई हैं। और ये चिंता की बात इसलिए है कि ये मामला आगे आगे खिसकता जा रहा है। आज हमने विजिलेंस के एंगल से इसको जब पता करने की कोशिश की तो वहां जो मामला है वो जांच उलझ जा रही है, कई और पोस्ट कोड इसमें उलझ गए हैं और जो अफसर हैं वो भी उसमें इंक्लाइंड पाए गए हैं, जिनकी कनाइवेंस लगभग लग रही है। हालांकि अभी गिरफ्तारी किसी की नहीं हुई है, ना ही सस्पेंशन हुई, हुई है। तो इन सारे मामलों में एक बात तो ये तय है, क्योंकि विजिलेंस से जब हमने आज पूछा तो विजिलेंस ने कहा कि हमें तो अपनी फाइनल रिपोर्ट देने में भी बहुत वक्त लगेगा। जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्तर पे सरकार ने फैसला लेना है वो एडमिनिस्ट्रेटिव इंक्वायरी का ही पार्ट है और वही इसमें बता पाएंगे कि उसमें कितनी जल्दी जो है वो रिपोर्ट दे पाएंगे अपनी। और ये रिपोर्ट जब तक नहीं आती तब तक राज्य सरकार इसमें आगे फैसला नहीं लेगी। जो प्रशासनिक अधिकारी हैं जिन्होंने ये फैसला लेना है, अभिषेक जैन जो सेक्रेटरी एजुकेशन और IT हैं, उनको लेकर अगर मैं बात करूं तो उन्होंने अभी अपनी रिपोर्ट दी नहीं है। जो उन्होंने एक अपना डॉक्यूमेंट दिया था उस डॉक्यूमेंट के बाद इतना की पता लगा था सिर्फ कि उन्होंने पंद्रह दिन का वक्त और मांगा है। पहले पंद्रह दिन का वक्त उनको दिया गया था। अब जब वहां से इंक्वायरी रिपोर्ट नहीं आई तो सरकार के पास ये ऑप्शन नहीं है कि उनको अगला पंद्रह दिन नहीं दें, तो उनको वो मिल गए हैं। तो अभी दस दिन का लगभग और इंतजार करना पड़ेगा कि वो क्या रिपोर्ट अपनी देते हैं। लेकिन नई भर्तियों को लेकर सरकार ने क्या करना है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जिस पे अभी भी फैसला नहीं हुआ है और इसी फैसले का इंतजार सबको है। हजारों जो युवा हैं जो पढ़ने के बावजूद जिन्होंने ईमानदारी से पेपर दिया तैयारी करके, वो इसमें उलझ गए हैं। कईयों की प्रक्रिया फाइनल हो गई थी, कईयों की प्रक्रिया सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन में फंसी है और कईयों का अभी रिटन टेस्ट होना है। तो ये बहुत सारे पोस्ट कोड हैं जो अभी प्रोसेस में चल रहे थे और जिन्होंने अभी आना था वो भी बहुत सारे विभाग अब नई भर्तियों को लेकर अब फंस गए हैं, असमंजस में हैं कि वो रिक्विजिशन भेजें या नहीं। सरकार से अप्रूवल मिलने के बावजूद केस आगे नहीं जा रहे, इसीलिए राज्य सरकार को इस मसले को सीरियसली देखने के बाद गंभीर।
Outsource Policy पर हमने बता दिया है। आउटसोर्स को लेकर के शैलेंद्र शर्मा से हमारी बातचीत हुई है। उनका ये कहना है कि बहुत जल्दी हम सीएम से मिलेंगे, अपने मुद्दे को जो है वो प्रमुखता से उठाएंगे। उन्होंने ये बात कही है कि जो चुनाव से पहले वायदा कांग्रेस ने किया था कि जैसे हम सत्ता में आएंगे आउटसोर्स एम्प्लॉयज के लिए पॉलिसी बनाएंगे, उन्होंने उदाहरण भी दिया कि इसका, इसको लेकर सोशल मीडिया पर जाकर के आप देख सकते हैं, उस वक्त जो डिप्टी सीएम प्रदेश के मुकेश अग्निहोत्री, उन्होंने कहा था कि जैसे हमारी सरकार बनेगी हम आउटसोर्स के लिए।
ओल्ड पेंशन में जो राज्य सरकार की तरफ से फैसला हुआ है, उस फैसले के बाद अब क्योंकि मुख्य सचिव आजकल दिल्ली गए हुए हैं, उन्होंने छत्तीसगढ़ की नोटिफिकेशन देखने के बाद जो पेंशन ब्रांच है उसको जो ड्राफ्ट तैयार करने को बोल दिया है। फाइनेंस सेक्रेटरी की निगरानी में ये ड्राफ्ट बन रहा है। जैसा मैंने आपको कल बताया था, इसमें दो तरह की चीज़ें हैं। एक बन रही है एसओपी जो सभी डिपार्टमेंट्स और कर्मचारियों के लिए होगी, और एक बन रहा है रूल्स जो पेंशन के लिए होगा। लेकिन अब राज्य सरकार भी इस तरफ को जा रही है कि वो पेंशन के लिए अलग से कॉर्पस फंड बनाने का फैसला ले रही है, और जब तक फाइनल रूल्स नहीं आते तब तक ये क्लैरिटी नहीं होगी। लेकिन इतना तय है कि कॉर्पस अलग बनाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा लग रहा है बहुत सारे जो कर्मचारी हैं उनको भी ये लग रहा है, और जो जो सरकार को भी फीडबैक आ रहा है, खासकर अफसरों का भी। अभी सिचुएशन ऐसी है कि 20 साल से भी ज़्यादा समय से जो चीज़ चल रही है उसको 20 साल पहले से ख़त्म करना एक अपने आप में बड़ा ट्रिकी सा मैटर है। और रिस्क इसमें यह है कि बाद में जब मान लीजिए अभी ओल्ड पेंशन लागू कर दी, और जिस तरह से छत्तीसगढ़ ने किया है कि जब आपको एनपीएस का पैसा आ जाएगा, इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल कर्मचारी को वो वापस सरकार में जमा कराएगा, फिर उसका ओल्ड के ओल्ड पेंशन का केस बनेगा। ऐसी सिचुएशन में ऐसी मोस्ट लाइकली सिचुएशन ये भी हो जाती है कि जब कर्मचारी रिटायर हो तो कहीं रिटायरमेंट के बाद उसको धक्के ना खाने पड़े अपनी पासबुक को लेके कि तब ऐसा कहा था अब ऐसा हो रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली एनपीएस का जो कंट्रीब्यूशन है उसको फाइलों में तो जिंदा रखना पड़ेगा और उसको राइट ऑफ नहीं कर सकते। और जब राइट ऑफ नहीं कर सकते तो उसको किसी बुक्स में मेंटेन करना पड़ेगा। उसके बाद वो प्लस माइनस होगा जब सरकार ने ओल्ड पेंशन देनी है, वो किस तरह से दी जाएगी वो बात अलग है। छत्तीसगढ़ में भी आजकल जो लोग रिटायर हो रहे हैं उनकी यही मनोदशा है, और वही लोग अभी अपनी सरकार से क्वेरीज पूछ रहे हैं, क्लैरिफिकेशन पूछ रहे हैं कि किस तरह से लागू किया गया है, क्योंकि उन्होंने 1 अप्रैल 2022 से बोला है जीपीएफ अकाउंट खोलने को, बैक डेट से जो खुल रहे हैं। हिमाचल सरकार ने इस पे अभी फैसला लेना है कि जीपीएफ अकाउंट किस डेट से खुलेंगे, लेकिन इतना तय हो गया है लगभग अभी तक की जो डिस्कशन चल रही है इंटरनल पेंशन जो ब्रांच है और फाइनेंस के बीच में, कि जो जिस तरह से छत्तीसगढ़ ने तो कहा था कि हम एक अलग से पेंशन के लिए जो क्रिएट करेंगे फंड जिसमें हर साल जितनी कंट्रीब्यूशन है उसका उसमें भी चार परसेंट एक्स्ट्रा मिला के उसमें डालते रहेंगे। हिमाचल में हिमाचल सरकार जो अपनी जो सरकार और कर्मचारियों का जो कंट्रीब्यूशन है, कर्मचारियों का कंट्रीब्यूशन तो राज्य सरकार को नहीं आएगा, लेकिन अपना जो कंट्रीब्यूशन है नौ सौ बहत्तर करोड़ के आसपास का, लगभग आप एक हज़ार करोड़ सालाना आप मानिए चौदह परसेंट के हिसाब से जो जाता है, एटलीस्ट उसको कॉर्पस फंड में मेंटेन कर सकती है। और इससे पहले हिमाचल सरकार ने अपने कर्मचारियों को लेकर आज तक कोई कॉर्पस कॉर्पस फंड पेंशन के लिए नहीं बनाया है। ट्रेजरी ही मेंटेन करती है, ट्रेजरी ही रेगुलेट करती है डीडीओ के माध्यम से जो पेंशनर का सिस्टम है वो भी और जो कर्मचारियों का भी वो भी। ये एनपीएस के बाद OPS लागू होने के बाद पहली बार ये प्रिंसिपल डिसीजन होगा कि हम पेंशन के लिए अलग
टास्क वर्कर की भर्ती जो है वो काफ़ी समय से रुकी हुई है। पूर्व सरकार ने ये भर्तियां यहाँ पर करनी थी, लेकिन वर्तमान सरकार ने जो है वो पूरा प्रोसेस इसमें रोक दिया है। हालांकि अधिकारियों की ये इसमें थोड़ी सी ढिलाई ज़रूर रही है क्योंकि दो ही जो डिवीज़न थे उसी में ये भर्ती आगे प्रोसेस हो सकी, लेकिन सभी जगहों पर जो है वो इंटरव्यू वहाँ पर हो चुके हैं। तो उनतालीस सौ सत्तर पदों पर जो है वो मल्टीटास्क भर्तियाँ जो है वो जल शक्ति विभाग में की जानी है और इतने पदों की जो है वो अनुमति पिछले सरकार ने यहाँ पर दी थी। पूर्व सरकार के समय में प्रोसेस यहाँ पर शुरू हुआ था, मगर अब ये पता नहीं है कि वर्तमान सरकार जो है इस प्रोसेस को आगे बढ़ाएगी या आगे बढ़ेगा या फिर नए सिरे से जो है वो यहाँ पर भर्तियाँ की जाएंगी।